दोस्तों आज हम सोल लैंड की न्यू एपिसोड 251 की ट्रेलर को डिटेल में एक्स्प्लेन करने वाले हैं। इस वज़े से आप विडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। हमारा ट्रेलर शुरू होते ही हम सबसे पहले देखते हैं टैंग्शन को। इस सिन में टैंग्शन एंजल गौड क्वीन रेंक्सू के सामने ही खड़ा होता है। इसके बाद हम देखते हैं, जैसे ही टांग्शन Queen Rengsu को आगे बढ़ता देखता है, तो उसी के साथ ही टांग्शन अपनी Sea God Trident से उसके उपर बहुत ही जोड़दार तरीके से अटेक करता है, इधर हम Queen Rengsu को देखते हैं, जो इस अटेक को देखकर अपनी हाथ को आगे करती ह और अपनी दो ही उंगली से उस Sea God Trident की Main Blade को पकड़ लेती है, और हम देखते हैं इस समय Sea God Trident आगे बढ़ नहीं पाती है, और आसमान की ओर उचल जाती है, और नीचे आते ही सीधा Queen Rengsu की हाथों में आ जाता है, और उसी के साथ ही हम देखते हैं, Queen Rengsu Sea God Trident को उपर उठात हुए टांग्शन से कहती है, टांग्शन तुम्हारी सी God Trident तो वास्तफ में बहुत ही भारी है, और जिस हथियार पर तुम ज्यादा भरोसा कर सकते हो, वो पहले से ही मेरे हाथ में है, और अब मैं देखना चाहूंगा कि तुम इस बार एक God से कैसे बच सकते हो, इस पर टा डिवाइन वेपन को यूज किये लड़ना होगा, ये सुनकर के क्वीन रेंक्सू कहती है, टांग्शन मैं तुम्हें सबसे सीधे तरीके से हराना चाहती हूँ, अगर मैं इस फाइट में तुम जीत लेती हूँ, तो मैं तुम्हें तीन दिन का टाइम दूंगा बचने के ल इस पर टांग्शन मान जाता है, और फाइट करने के लिए रेडी हो जाता है, तभी क्वीन रेंक्सू अपनी एंजलेक डॉमिन को एक्टिवेट कर लेती है, जिस पर हम देखते हैं कि एंजलेक डॉमिन टांग्शन के ब्लू सिल्वर डॉमिन को तोड़ते हूँ, चारो त जालता जा रहा है, जिसकी वज़े से वो रिंग बड़ा होने लगती है, और इसी के साथ ही टांग्शन क्वीन रेंक्सू से बहुत ही ज्यादा गुस्से से और चिल्ला के कहता है, मुझे जीवन पसंद है, और मुझे धार्मिक्ता भी पसंद है, अगर मैं दोनों को एक सा रूप से क्या कहा था, क्या, तो मितनी जल्दी अपना मन बदल लिया, वैसे दोस्तों आप सोच रहे होंगे आखिर यह किस तरह की टेक्नीक है, तो मैं आपको बता दू ये टेक्नीक दे ग्रेट सुमेरू हैमर की जैसा ही है, और इसमें स्पिरिट रिंग सब ब्लास्ट हो बदल शुरू होते हैं, तब उसके अंदर की एनरजी निकल कर टैंग्शन की बोडी के साथ मर्च हो जाती है, तब उसके बाद टैंग्शन की पावर कई गुना ज्यादा बढ़ जाएगी, जैसे ही टैंग्शन इस तकनीक का इस्तेमाल करता है, तो उसी के साथ ही वहां के टैंग्शन भागता हुआ दिखाई देता है, और इतना कहते ही आज का हमारा ट्रेलर एक्स्प्लेनेशन यही पर कम्प्लीट हो जाती है, अगर आपको मेरी एक्स्प्लेनेशन अच्छी लगी हूँ तो प्लीज वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना